हेलो चैंपियंस, आई होप आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ हो, मस्त हैं। दोस्तों मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम लोग ना हिस्ट्री का मैप करने वाले हैं और आप लोग जानते हैं कि हिस्ट्री से दो मार्क्स का मैप आता है और मैं आज आप लोगों से ऐसी दमदार और मजेदार ट्रिक्स शेयर करूंगा कि जैसे ही एग्जाम में ब्लैंक पॉलिटिकल मैप आपके सामने आएगा, सारे प्लेसेस को आप इजीली आइडेंटिफाई कर लेंगे, राइट। क्योंकि अच्छा एक चीज और है, हम लोगों को पता है कि केवल एट पॉइंट्स हैं जहां से मैप के क्वेश्चन आने वाले हैं हिस्ट्री में, राइट। तो आइए देखते हैं ये एट पॉइंट कौन कौन से हैं। और ट्रस्ट मी, अगर आप, हाँ एक चीज और, आप ब्लैंक पॉलिटिकल मैप और पेंसिल लेके बैठिए, आगे आने वाले आठ से दस मिनट में हम सारे मैप्स कर डालेंगे, यानी आठ से दस मिनट में हमारे दो नंबर हंड्रेड परसेंट पक्के। आइए शुरू करते हैं फिर इसी के बाद से। एक बार हल्का सा देखते हैं सिलेबस क्या है। ये हमारा दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस यानी अगले साल जो आप लोगों का बोर्ड का एग्जाम होगा उसके लिए मैप का सिलेबस है, ये CBSE ने इशू किया है, जिसमें हमारे कांग्रेस के तीन सेशंस हैं, सत्याग्रह मूवमेंट थ्री है जिसमें गांधी, जिसको गांधी जी ने लीड किया था, और जलियांवाला बाग है और दांडी मार्च है। ये हमारा हो गया सिलेबस। अगर आप देखो टोटल कितने हैं, तीन, तीन, छह, दो, आठ, यानी आठ पॉइंट्स आठ से दस मिनट में हम लोग करेंगे और हमारे दो नंबर हंड्रेड परसेंट पक्के, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये हमारे, ये पहला हमारा ये रहा कांग्रेस के थ्री सेशंस। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये जो कांग्रेस के थ्री सेशंस हुए, ये सेशंस की इंपॉर्टेंस क्या है। आइए सबसे पहले देखते हैं हमारा जो सितंबर नाइनटीन ट्वेंटी में कैलकाटा में हुआ था, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। जो कांग्रेस का सितंबर नाइनटीन ट्वेंटी में आ, सेशन हुआ था कैलकाटा में, उसमें प्रपोजल रखा गया था कि कि कांग्रेस के लोग यानी कांग्रेस के लीडर्स नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को लॉन्च करेंगे, स्टार्ट करेंगे। प्रपोजल रखा गया था, पास नहीं हुआ था। पास कब हुआ था? ये प्रपोजल पास हुआ था दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी के नागपुर सेशन में। तो इस पे जो कैलकाटा वाला सेशन होता है उस पर किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, एक बार हम लोग देख ले, देख लेते हैं कि a special Congress session, special Congress session was held to pass the resolution of the non cooperation movement, कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया जाए, इसलिए कैलकाटा में नाइनटीन ट्वेंटी में कांग्रेस की आ, सेशन हुई थी, राइट। तो आइए हम लोग अभी हम लोग तो ये हुआ, अब कलकत्ता को हम लोग प्लॉट कैसे करेंगे, राइट। चलिए पहले डिटेल्स कर लेते हैं। अब प्लॉटिंग बहुत इजी वे में मैं आप लोगों को सिखा दूंगा, बहुत मजेदार तरीके से, राइट। अब देखते हैं कि जो नागपुर में नाइनटीन ट्वेंटी में हुआ था सेशन, उसकी क्या सिग्निफिकेंस थी।
Compromise was worked out and the non cooperation was adopted. Basically जो 1920 सितंबर 1927 का जो हमारा कांग्रेस का कैलकाटा में सेशन हुआ था, वहां प्रपोजल रखा गया था और चार महीने लग गए। एक्चुअली कांग्रेस के लीडर्स के कुछ लीडर चाहते थे कि भाई नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू हो, कुछ कह रहे थे नहीं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट नहीं शुरू हो, तो चार महीने लग गए इस डिसीजन को लेने में। फाइनली दिसंबर 1920 का जो अपना नागपुर का कांग्रेस का सेशन हुआ उसमें डिसाइड हो गया कि हाँ भाई नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हम लोग शुरू करेंगे, राइट। उसके बाद कांग्रेस का तीसरा सेशन, देखिए तीन ही तीन ही सेशन है कांग्रेस के, दो, एक तो सितंबर 1920 में हुआ था कलकत्ता वाला, दूसरा दिसंबर 1920 में हुआ था नागपुर वाला, तीसरा हुआ था अपना 1927 में मद्रास वाला। इसका जो 1927 का मद्रास वाला हुआ था उसमें दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हुई थी जिसपे क्वेश्चन बन सकता है। पहला क्या, इट वाज डिसाइडेड कि साइमन कमीशन के को बायकॉट किया जाएगा, साइमन कमीशन का बायकॉट किया जाएगा 1927 के मद्रास कांग्रेस सेशन में डिसाइड किया गया। दूसरा क्या था, कांग्रेस ने पहली बार कॉल किया था कि भाई पूर्ण स्वराज या कंप्लीट फ्रीडम की बात करी थी कांग्रेस ने सबसे पहली बार। कांग्रेस के 1927 के मद्रास सेशन में first time Congress called for पूर्ण स्वराज और कंप्लीट फ्रीडम। तो ये तीनों हम लोगों ने समझ लिया कि ये तीनों कांग्रेस सेशन में कौन सी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुई थी, इसी पे बेसिकली क्वेश्चन बनेगा, राइट। आइए इसको प्लॉट करते हैं, बहुत ही इजीली हम लोग इसे प्लॉट कर सकते हैं, राइट। तो प्लॉटिंग में हम लोग इसे देखिए, प्लॉट करना इसको बहुत ही आसान है। हम लोगों ने कौन कौन सी जगह पढ़ी, हम लोगों ने पढ़ी कैलकाटा। आप लोग ध्यान दीजिए यहाँ पे अगर आप कैलकाटा देखेंगे ना तो ये आपको उल्टा उल्टा वी, अगर आप इधर से मैप को देखो तो उल्टा वी या यहाँ पे ट्रायंगल दिखेगा आपको, राइट। तो बस इसी इसी के ऊपर, इसी के ऊपर उल्टा वी ट्रायंगल, ये देखो ये रहा आपका कैलकाटा, राइट। ये हो गया हमारा कैलकाटा, राइट। दूसरा हमारा कहाँ सेशन हुआ था, नागपुर में। नागपुर को देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे, देखिए ये हमारा महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में ही नागपुर है। ये देखिए अगर हम इधर से चलें, ये देखिए ये हल्का सा उठा हुआ, यानी ये अब समझ लीजिए ये हमारा जगह है नागपुर। यहाँ पे हमारा नॉन कोऑपरेशन, कांग्रेस ने नॉन कोऑपरेशन को एडॉप्ट कर लिया था, सब लोग एग्री कर गए थे ठीक है नॉन कोऑपरेशन हम मूवमेंट को, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को हम लोग शुरू करेंगे, राइट। उसके बाद ये मद्रास वाला जिसमें हम लोगों ने ये देखा था कि भाई एक सेकेंड, मद्रास वाला जिसमें हम लोगों ने मद्रास को कैसे लोकेट करेंगे, देखिए बहुत ईजी है। यहाँ पे ये रहा आपका मद्रास, ध्यान से देखेंगे तो ये रहा आपका मद्रास। इसमें क्या होता, साइमन कमीशन को बायकॉट किया गया था, आ, करने की बात को एक्सेप्ट किया गया था, डिसीजन लिया गया था कि साइमन कमीशन को हर एवरी स्टेज पे हम लोग बायकॉट करेंगे। और दूसरा क्या था, पहली बार कांग्रेस ने कॉल दिया था किस चीज़ का, पूर्ण स्वराज या कंप्लीट फ्रीडम की बात करी थी, राइट। तो हमारा हो गया 1927 का मद्रास।
राइट, 1957 का मद्रास हो गया, राइट। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हमारा कांग्रेस के, हमारे कांग्रेस के तीनों सेशन हो गए। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पढ़ेंगे कि हमारा जो थ्री सत्याग्रह मूवमेंट जिनको गांधी जी ने लीड किया था, आइए देखते हैं उसे, राइट। तो थ्री कौन कौन से सेशंस थे हमारे, ये देख रहे हैं, देखिए एक तो, एक तो खेड़ा गुजरात में हुआ था, दूसरा चंपारण बिहार में हुआ था, और तीसरा कहाँ पे हुआ था हमारा सत्याग्रह, आई थिंक अहमदाबाद में हुआ था। दो बेसिकली दो सत्याग्रह, दो सत्याग्रह गुजरात में हुए थे और एक बिहार में हुआ था। आइए जो क्वेश्चन बनेगा ना, इन्हीं डिटेलिंग्स पे क्वेश्चंस बनेगी, आइए एक बार इसे देख लेते हैं। तो देखिए थ्री सत्याग्रह मूवमेंट्स हुए थे। पहला देखिए खेड़ा गुजरात, किस बात को लेकर हुआ था? Peasants demanded relaxation for the payment of revenue. Actually हुआ क्या कि 1917 में ना एक तो क्रॉप फेल हो गई, दूसरा प्लेग हो गया था, तो पीजेंट्स ने ये डिमांड करी कि भाई हमें जो गवर्नमेंट को रेवेन्यू देना होता था, तो उन्होंने कहा कि भाई थोड़ी सी रिलैक्सेशन चाहिए, और गवर्नमेंट रिलैक्सेशन देना नहीं चाहती थी। तो गांधी जी फिर आगे आए, गांधी जी ने बोला कि चलिए मैं आप लोगों के साथ हूँ और हम लोग सत्याग्रह करेंगे, राइट। तो 1917, इस पर क्वेश्चन क्या बनेगा कि जो 1917 का जो सत्याग्रह हुआ था खेड़ा गुजरात में, किस बात को लेकर के हुआ था कि रिलैक्सेशन चाहिए था payment of revenue, right, in 1907 में, ठीक है। अभी हम लोग प्लॉटिंग करना सीखें, पहले समझ लेते हैं कि क्वेश्चन कैसे बनेगा। तो खेड़ा गुजरात में किस चीज की रेवेन्यू रिलैक्सेशन, ये जो जो पीजेंट्स को टैक्स पे करना था ब्रिटिश गवर्नमेंट को, उसमें उनको रिलैक्सेशन चाहिए था। चलो खेड़ा गुजरात की बात ये हो गई। दूसरा चंपारण बिहार में क्या था? एक्चुअली चंपारण बिहार में जो एक ऑपरेसिव इंडिगो प्लांटेशन का सिस्टम था, तो गांधी जी ने जो बिहार के फार्मर्स थे उस समय, तो उनकी, उनकी हेल्प करने के लिए सत्याग्रह रखा, सो दैट उनको ऑपरेसिव इंडिगो प्लांटेशन का जो सिस्टम था उससे उनको रिलैक्सेशन मिल सके। आइए देखते हैं क्या कुछ है। Champaran Bihar, Gandhi ji in 1917 inspired peasants to struggle against the oppressive indigo plantation system. उसके बाद अहमदाबाद, अहमदाबाद में जो हुआ था वो तो आप लोग जानते ही हैं। अहमदाबाद वाला जो कॉटन मिल वर्कर्स थे, गांधी जी ने उनके साथ सत्याग्रह करा। किसके अगेंस्ट में किया? कॉटन मिल वर्कर्स के साथ कॉटन मिल ओनर्स के अगेंस्ट किया, राइट, ठीक है। तो इन बातों पे क्वेश्चन मिल सक, आ, मिल सकता है हमारा कि कॉटन मिल वर्कर्स की हेल्प की थी गांधी जी ने अहमदाबाद गुजरात में जो हुआ था, राइट। तो आइए इनको पहले प्लॉट कर लेते हैं और फिर हम लोग आगे का जो दो है उसको भी पढ़ लेंगे, है ना।
चलिए इनको हम लोग पहले चलिए प्लॉट नहीं इकट्ठे कर लेंगे, इसको भी पढ़, पढ़ ही लेते हैं। ये हमारा जो जलियांवाला बाग अमृतसर में जो हुआ था, अमृतसर कहाँ है, पंजाब में, ये थर्ड अप्रैल थर्टीन नाइनटीन नाइनटीन को हुआ था। आप लोगों को पता है कि जनरल डायर ने आ, आ, रूरल एरिया से लोग आए थे वैसाखी का आ, फेस्टिवल सेलिब्रेट करने, उनको पता ही नहीं था कि मार्शल लॉ फोर्स में है या मार्शल लॉ लागू है, है ना। तो लोगों पे इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग करी गई, राइट। उसके बाद हमारा दांडी मार्च, दांडी मार्च का क्या सिग्निफिकेंस है? बेसिकली सिक्स्थ अप्रैल 1930 को गांधी जी दांडी पहुंचे, जो कि एक कोस्टल टाउन है गुजरात का। वहां पे उन्होंने एक्चुअली हुआ क्या था कि अंग्रेजी गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश सरकार ने अपनी मोनोपोली बना रखी थी कि सॉल्ट की मैन्युफैक्चरिंग एंड सॉल्ट की सेलिंग केवल गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट ही करेगी, राइट। तो गांधी जी दांडी पहुंचे, जो कि कोस्टल टाउन है गुजरात का। वहां पे उन्होंने इस सॉल्ट, चूंकि सॉल्ट बनाने, सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग और सॉल्ट को सेल करने का राइट केवल ब्रिटिश सरकार को ही था, तो गांधी जी ने खुद सॉल्ट बनाया वहां पे by boiling sea water, right, खुद सॉल्ट बनाया। ऐसा करके उन्होंने क्या किया, गांधी जी ने सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करी, राइट। क्वेश्चन में यही आएगा, आप लोग देख सकते हैं। Dandi march on April 6 1930, Gandhi ji ceremonially violated the salt law and manufactured salt by boiling sea water, right. एक तो ये था, और दूसरा ये आ सकता है सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट यही सिक्स अप्रैल 1930 दांडी से ही शुरू हुआ। बेसिकली सॉल्ट को मैन्युफैक्चर और सेल करने का राइट किसी को नहीं था, तो गांधी जी ने कहा कि हम डिसओबे करेंगे इस चीज को, हम सॉल्ट बनाएंगे भी और सेल भी करेंगे। तो गांधी जी ने सॉल्ट बनाया था। अब ये जो हमारे पांचों, ये जो हमारे पांच प्लेसेस कौन कौन से हो गए, बेसिकली थ्री हमारे हो गए सत्याग्रह के, आ, खेड़ा गुजरात का हो गया, चंपारण बिहार का हो गया, अहमदाबाद गुजरात का हो गया। उसके बाद हमारा अमृतसर हो गया जलियांवाला बाग, और हमारा नेक्स्ट क्या है, हमारा दांडी हो गया, जहां पे गांधी जी ने सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करी या सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया। आइए प्लॉट करते हैं इसे, आप लोग ध्यान से देखिएगा, बहुत ही आसान ट्रिक्स हैं इसकी जिससे आप लोग प्लॉट कर पाएंगे। आइए देखते हैं, पहला हमारा क्या है, खेड़ा। देखिए खेड़ा जो है गुजरात का, आप लोग ध्यान दीजिए, गुजरात का ये वाला एरिया दिख रहा है आपको, ये वाला एरिया दिख रहा है। देखिए खेड़ा यहाँ पे है, ये दिख रहा है ना, इससे ठीक ऊपर जाके हल्का सा हल्का सा लेफ्ट हो, ये खेड़ा है, राइट। ये हो गया हमारा खेड़ा, खेड़ा, राइट। खेड़ा में क्या हुआ था, खेड़ा में क्या हुआ था? टैक्स रिलैक्सेशन के लिए गांधी जी ने सत्याग्रह किया था पीजेंट्स के साथ मिलकर के। तो यहाँ पे खेड़ा हो गया। दूसरा, चलो दांड खेड़ा हो गया और अहमदाबाद देख ही लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे खेड़ा हो गया ना, खेड़ा से हल्का सा ऊपर जाओ, हल्का सा ऊपर, ये रहा आपका अहमदाबाद, कॉटन मिल वर्कर, ये रहा आपका अहमदाबाद, राइट, ये रहा आपका अहमदाबाद। यहाँ पे क्या हुआ था, गांधी जी ने कॉटन मिल ओनर्स के अगेंस्ट सत्याग्रह पे बैठे थे कॉटन मिल वर्कर्स के साथ। तो अपना खेड़ा हो गया, अहमदाबाद हो गया। अब दांडी देख ही लेते हैं, यहाँ पे आए हैं तो दांडी के लिए देखिए आप लोगों को ये ये देखिए यू का, यहाँ पे देखिए यू, राइट, यहाँ पे यू यू सा दिख रहा है, इसके ठीक लेफ्ट में आ जाइए और यहाँ पे ये सर्कल बना दीजिए, ये रहा आपका दांडी, राइट, ये रहा अपना दांडी। तो दांडी हो गया। अब अमृतसर देखते हैं। देखो अमृतसर को पहचानने के लिए एक बहुत ही आसान सी ट्रिक है, आइए देखते हैं, मैप को ध्यान से देखिए आप लोग। यहाँ पे ये देखिए, ये रहा पंजाब का अमृतसर। ये आप लोगों को ये देखिए, ये सी जैसा कुछ फॉर्मेशन दिख रहा है, ये सी जैसा, ये C, C for cat, right, C for cat जैसा ये फॉर्मेशन जो दिख रहा है आपको, देखिए यहीं पे है बिल्कुल अमृतसर। तो ये रहा हमारा अमृतसर, ये देखिए ये रहा अमृतसर, ये हो गया हमारा अमृतसर, अमृतसर। अगला हमारा क्या है, अहमदाबाद हो गया, हाँ जलियांवाला बाग अमृतसर हो गया, दांडी भी हमारा हो गया। चंपारण देखते हैं, चंपारण को लोकेट करना बहुत ही आसान है, आइए देखते हैं कैसे। ये देखिए रहा अपना बिहार, ये रहा अपना बिहार। बिहार का आप ये देख पा रहे हैं ये वाला एरिया, ये देखिए बिहार का ये एरिया पहले आइडेंटिफाई करिए। देखिए ये देखिए ये है और यहाँ पे ये, राइट, एक सेकंड इसे मिटाते हैं। बिहार का यही एरिया चंपारण है ना, ये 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 रहा चंपारण, ये बिहार का ये एरिया चंपारण है, चंपारण हो गया बेसिकली, राइट। सो बेसिकली ये टोटल एट मैप्स थे। और एक चीज आप लोगों से और शेयर करना चाह रहा हूं कि कभी कभी देखो तीन तीन तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, यानी आपको आइडेंटिफाई करना पड़ सकता है, आपको लोकेट करना पड़ सकता है और आपको लेबल करना पड़ सकता है। तो ये एक बार बोर्ड का क्वेश्चन पेपर भी स्लाइड में है, उसको देखकर हम लोग डिस्कस करते हैं कि क्या क्वेश्चन हो सकता है। देखिए यहाँ पे ये वाला है, ये बोर्ड का क्वेश्चन है, ये दो हज़ार तेईस का ही है। तो देखते हैं इसमें क्या लिखा है। जैसे लिखा है कि two features A and B are marked, basically map पे ऑलरेडी मार्क्ड है और ये हमारा क्वेश्चन है, ये देखिए हमारा क्वेश्चन है ये, ठीक है। मतलब ब्लैंक मैप, मैप तो ब्लैंक हो गया, लेकिन प्लेस ऑलरेडी मार्क्ड है, यानी लोकेशन ऑलरेडी दी हुई है। अब आपको पढ़ करके आइडेंटिफाई करना है, कैसे करना है देखिए क्या क्वेश्चन है। The city where Jallianwala Bagh incident took place. अभी हम लोगों ने पढ़ा जलियांवाला बाग इंसिडेंट कहां हुआ था, अमृतसर में थर्टींथ अप्रैल 1919 को, राइट। तो एक तो टाइप ये हो गया क्वेश्चन का। दूसरा टाइप क्या हो सकता है? दूसरा टाइप इस तरीके से हो सकता है कि जैसे चलो मद्रास वाले एग्जाम्पल से समझते हैं, उसमें मैप पे जो मार्क किया हुआ है ना, मार्क नहीं किया होगा। क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, in this Congress session of 1927 it was decided that Simon Commission would be boycotted. या क्वेश्चन आ सकता है, in this Congress session of 1927 Congress gave call for Purna Swaraj और कंप्लीट फ्रीडम। तो हमें अगर हमने अच्छे से हिस्ट्री पढ़ रखी है तो हमें तुरंत पता चल जाएगा कि जगह कौन सी है, मद्रास। अब मद्रास को हमें क्या करना है, पहले मद्रास हमें पता चल गया, यानी हमने आइडेंटिफाई कर लिया, अब हम उसे लोकेट भी करना होगा। यहां पे देखो लोकेशन ऑलरेडी इस वाले क्वेश्चन में लोकेशन दिया हुआ था, है ना। तो इस तरीके से बेसिकली जो सेंटेंस, जो स्टेटमेंट दिया होगा, स्टेटमेंट पढ़ के हमें समझना होगा कौन सी जगह है और फिर हमें लोकेट भी करना होगा। तो मद्रास कहाँ पे था, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था, ये रहा भाई अपना मद्रास, राइट। तो इस तरीके से, आ, तो इस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो जो, जो हमारे हिस्ट्री में टोटल एट पॉइंट्स हैं, उन सारे एट पॉइंट्स की डिटेलिंग पीडीएफ के फॉर्म में आप लोगों को मिल जाएगी। उसको खूब ध्यान से पढ़ लीजिए और मैप को प्लॉटिंग करने की दो तीन बार कोशिश कर लीजिए, अपने आप हो जाएगा। एक बार देख के कर लीजिए, फिर एक बार बिना देखे करने की कोशिश करिए, जहां आप अटकते हैं एक बार वहां पे देख लीजिए, थर्ड टाइम कोशिश करें, थर्ड टाइम अपने आप आपको आ जाएगा। और ट्रस्ट मी, ये दो नंबर बहुत ही आसान है, so please try to get full on full. Thank you so much.